Friends, I am Neeru and most welcome to my channel beauty and hair styles. Friends, आज मैं आपके लिए Threading लेके आई हूँ बिगिनर्स के लिए कि Threading किस तरह से बनानी है। आपको प्रॉब्लम होती है कि थ्रेड चलाने में प्रॉब्लम होती है, थ्रेड चलाना कैसे है, लूप कैसे चलानी है Threading बनाते वक्त। देखिए, सबसे पहली बात है कि जब मैं थ्रेड चलाती हूँ, यानी कि मैं Threading जब बनाती हूँ तो मैं ऊपर के हेयर्स कम निकालती हूँ और नीचे के हेयर्स ज़्यादा निकालती हूँ। ऐसा क्यों? ताकि जो मेरी Threading है वो उठी हुई नज़र आए। अगर मैं ऊपर के हेयर्स ज़्यादा निकाल दूंगी, नीचे के फिर निकालने तो पड़ेंगे जो एक्स्ट्रा हेयर्स हैं, जिससे आपकी Threading जो है वो बहुत फ्लैट हो जाएगी, आपका फेस भी बहुत ही अजीब सा और फ्लैट सा नज़र आएगा। लेकिन इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए मैं आपके लिए आज लेके आई हूँ कि अगर आपको प्रॉब्लम इस तरह की होती है कि आपकी Threading जो है एक प्रॉपर शेप में आए, जैसे कि आप मेरी देख रहे हैं कितनी अच्छी ब्यूटीफुल शेप आई है, है ना, कितनी अच्छे से ब्यूटीफुल शेप आई है। अगर आप भी इस तरह की शेप की Threading सीखना चाहते हैं तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं मेरी इस वीडियो के साथ और देखते हैं कि ये जो शेप है आपको किस तरह से मेंटेन करनी है और किस तरह से रखनी है, ठीक है। और हम इसमें दिखाएंगे कि गाइडलाइन बना के दिखाएंगे कि सेंटर पर सबसे पहले ऊपर से बहुत कम हेयर्स निकालेंगे, नीचे से यहाँ से पहले हेयर निकालेंगे जितनी हमने इसके हाइट लेनी है, और अपने और फिर हम यहाँ से फ्रंट से एंड बैक से हेयर्स को रिमूव करेंगे। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं मेरी इस वीडियो के साथ।
सो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं मैं Threading करना स्टार्ट कर रही हूँ। मेरी है फुल ग्रोथ Threading के लिए हमने हल्का सा पाउडर लिया है और पाउडर अप्लाई किया है। देखिए अब की बार ग्रोथ सीरियसली बहुत ज़्यादा थी, काफ़ी टाइम से Threading नहीं कराई थी और सिर्फ इसी वजह से कि मुझे आपको एक जस्ट वीडियो बना के दिखाना था। और ये जो हम आज Threading कर रहे हैं, हम आउटडोर कर रहे हैं क्योंकि आज मैं हूँ आउटडोर। और फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं मेरी इस वीडियो के साथ। सो फ्रेंड्स सबसे पहले हमने ऊपर से हेयर्स निकाले। जब भी आप थ्रेड करें आपके हेयर जो है वो ऊपर से निकलने चाहिए। आज मैं बिल्कुल जो थ्रेड है वो भी रील का थ्रेड यूज़ कर रहे हैं, वो भी हम Threading वाला थ्रेड यूज़ नहीं कर रहे हैं, रील का थ्रेड यूज़ कर रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि मेरे पास Threading का थ्रेड नहीं था, तो ये एक अल्टरनेट है। और सबसे अच्छी बात है इससे बहुत बारीक हेयर्स भी बहुत आसानी से निकल जाते हैं। तो फ्रेंड्स आप देखिए कि हमने क्या किया है कि जस्ट हम सबसे पहले ऊपर के जो हेयर्स हैं वो निकाल रहे हैं। हमने क्या किया है, ऊपर के हेयर्स निकाले हैं, बहुत कम जो हेयर्स हैं वो निकाल रहे हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पे एक रील ली है और इसकी इसके थ्रेड से मैं Threading कर रही हूँ आज, है ना। तो ये इस थ्रेड का हम आज यूज़ करेंगे, बिल्कुल अल्टरनेट है एक तरह का। अगर आपके पास नहीं है तो आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बिगिनर्स हैं तो डेफिनेटली इसी का ही यूज़ कीजिए।
और सीरियसली इसमें लिंट नहीं आता। ये जो हमारा रील का धागा होता है इसमें लिंट भी इतनी नहीं आता और बहुत अच्छा होता है। अल्टरनेट केस है। अब हमने ऊपर से होल्ड किया है, नीचे से होल्ड किया है और ये हमारी लेफ़्ट साइड की Threading है। लेफ़्ट के लिए मैंने राइट हैंड को अपना ऊपर से होल्ड किया है और राइट हैंड को नीचे से होल्ड किया है। पीक से होल्ड करना है ताकि जो शेप है वो मेंटेन हो, ठीक है ना, पीक से होल्ड करना है। अब ये जो है पहले मेरे एक्स्ट्रा बाल निकाल रहे हैं और अब देखिए, अब ये बिल्कुल सेंटर से यानी कि गाइडलाइन बना रहे हैं। गाइडलाइन हमारे पीक से ही बना रहे हैं और उसके उसी गाइडलाइन को मेंटेन करते हुए ये हमारे मेरे जो हेयर्स हैं वो निकाल रहे हैं और इसी गाइडलाइन के अकॉर्डिंग ये मेरे हेयर्स को निकालेंगे। और तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि बिल्कुल इन्होंने छोटी सी लूप ली है, सबका अपना अपना वे होता है करने का और बिल्कुल छोटी सी लूप के साथ हमने वर्क किया है और ये छोटी सी लूप के साथ हम काम कर रहे हैं। आ, ये मैं बार बार कहती हूँ सबका अपना तरीका होता है, जो आपका वे है आप उसे यूज़ कीजिए, ठीक है। और हमने क्या, अब हम सेंटर की तरफ आ रहे हैं, सेंटर से हमने हेयर्स को निकालना है। मैंने सेंटर से हेयर्स को पहले निकलवाया है और सेंटर से हेयर्स निकालने के बाद फिर हम यानी कि धीरे धीरे यानी पीक से सेंटर की तरफ जा रहे हैं। अब आप देखिए कि एक साइड मेरी Threading जो है वो मोटी है, यानी अभी हुई ही नहीं है। एक साइड के काफ़ी सारे हेयर्स ऑलमोस्ट हेयर्स निकल चुके हैं, लेकिन अभी भी बहुत सारे रह रहे हैं, शेप मेंटेन नहीं है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ये जो यहाँ पे हमारा थ्रेड अब चल रहा है, यहाँ पे हमारे बाल रह गए थे, है ना। और ये जो हेयर्स हैं वो दिखाई भी दे रहे थे। जो भी आपके एक्स्ट्रा हेयर्स होते हैं ना, जब आप उन्हें देखते हो तो वो दिखाई दे जाते हैं। आप एक बार करके देखिएगा कि जो आपके एक्स्ट्रा हेयर्स होंगे वो आपको दिखाई दे जाते हैं। आप ये मत सोचिए कि मुझे पता नहीं लगता कि कौन सी हेयर, जब आप प्रॉपरली देखोगे ना, एक लाइन में देखोगे कि एक लाइन बन रही है या प्रॉपरली नहीं बन रही है, तो आपको पता लग जाएगा। तो आ, ये हमने अब सेंटर से यानी कि पीक से निकाले हेयर्स और फ्रंट से भी निकाल दिया। अब हम धीरे धीरे बैक की साइड जा रहे हैं, यानी टेल की साइड जा रहे हैं और उसके हेयर्स को हम रिमूव करेंगे। अब आप ये देखिए कि मैं पीछे से बहुत कम हेयर्स निकलवाती हूँ। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए ताकि जो मेरी Threading है वो बहुत लंबी बने, इस वजह से। तो आप देखिए कि ये मेरे बैक के हेयर्स नहीं निकालेंगे, ठीक है। अगर हम बैक के हेयर्स निकाल देते हैं तो Threading थोड़ी सी छोटी हो जाती है, जो कि मुझे नहीं पसंद। और मैं जब अपने क्लाइंट्स की Threading करती हूँ तब भी मैं इसी तरह से ही करती हूँ कि उनके बैक की हेयर्स कम से कम निकाल के उन्हें एक शेप मेंटेन करके उन्हें दूँ ताकि वो एक पर्टिकुलर शेप में आए। तो फ्रेंड्स ये देखिए आप Threading दोनों में फिर एक साइड वाली मोटी लग रही है क्योंकि वो की ही नहीं। ये देखिए फेस में कितना डिफरेंस आ गया है, फेस में कितना डिफरेंस आ गया। अब ये देखिए कितनी अच्छी और कितनी गुड लुकिंग जो Threading है वो मेंटेन हुई है हमारी और बनी है और इसकी जो लेंथ है वो भी ज़्यादा है। अब हमने जब आ, सेंटर से बाल निकालेंगे तो हम इस तरह से होल्ड करेंगे ताकि अगर डीप सेट आई है तो दोनों साइड से पकड़ लें, तब आपके आप आसानी से यहाँ से बाल निकाल सकते हैं। और अब अब हमने मेंटेन किया है, यानी इस तरह से जो हमने छोटे छोटे बेबी हेयर्स हैं, छोटे छोटे हेयर्स होंगे हमारे Threading के, उनको भी निकाल देंगे। आपके पैलेट पे बहुत सारे हेयर्स रह जाते हैं क्रीज पे, उनके इसके लिए आपको थोड़ा नीचे से पकड़ना होता है ताकि वो भी प्रॉपरली निकल जाएं। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा जो ऑलमोस्ट Threading है ये कंप्लीट हो चुकी है और इसमें ऑलमोस्ट वर्क जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो आप इस तरह से प्रैक्टिस करें अपनी Threading की ताकि आप, आप भी अपनी Threading प्रॉपरली कर सकें, उसको मेंटेन कर सकें। सो, अब लास्ट में हम अपने हेयर्स की जो है एक्स्ट्रा हेयर्स हैं उनकी कटिंग कर लेंगे और कटिंग करने के बाद इसको जो एक्सेस हेयर्स हैं उन्हें भी रिमूव कर देंगे और हमारी Threading हो चुकी है डन। तो आप देखिए दोनों ही Threading में आपको फ़र्क तो नज़र आ ही रहा होगा कि कितना डिफरेंस आता है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स देखिए, है ना।